नमस्कार, UP Tak देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ में गौरांश श्रीवास्तव। मुरादाबाद की विधानसभा चुनाव में मंडल की खराब परफॉर्मेंस पर सफाई दे रहे भूपेंद्र चौधरी दूसरी बार कैबिनेट मंत्री बनने के बाद में अपने गृह जनपद मुरादाबाद पहुंचे। कैबिनेट मंत्री चौधरी भूपेंद्र सिंह अपने विरोधियों पर जमकर बरसे। आपको बता दें कि अपने शांत मिजाज से इतर भूपेंद्र चौधरी ने पार्टी के भीतर अपने विरोधियों को मंच से जमकर खरी खोटी सुनाई। पंचायत भवन में अपने स्वागत कार्यक्रम में पहुंचे भूपेंद्र जी जो हैं वो माइक संभालते ही विरोधियों पर पूरी तरीके से फट पड़े। आपको बता दें कि मंत्री जी ने कहा कि पार्टी के भीतर मेरे आलोचक कहते हैं कि मुरादाबाद मंडल की स्थिति जो है वो इसलिए खराब हुई है क्योंकि यहां पर भूपेंद्र का एजेंडा चलता है। मैं भी कभी-कभार ऐसा सोचता हूं कि स्थिति जो है वो गड़बड़ाई तो है ही, लेकिन जिन लोगों को पार्टी का नेतृत्व करने का अवसर मिला है वो ये बात बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि पूरे प्रदेश में उन्होंने कभी लीडरशिप खड़ी नहीं की। ये मेरे दल में नहीं बल्कि सभी दलों की यही थ्योरी है।
पार्टी में मेरे आलोचक कहते हैं कि साहब भूपेंद्र जी का एजेंडा चलता है इसलिए मुरादाबाद मंडल की स्थिति खराब हो गई। तो मैं भी कभी कभी सोचता हूँ स्थिति तो भाई गड़बड़ाई तो है ही, लेकिन जो जिन लोगों को पार्टी का नेतृत्व करने का अवसर मिला है पूरे प्रदेश भर में, उन्होंने कभी लीडरशिप खड़ी नहीं होने दी। ये मेरे दल में नहीं, सभी दलों की व्यवस्था।
विरोधियों पर हमला बोलते हुए भूपेंद्र बोले कि मेरे जीवन काल में सर्वेश जी यानी कि जो पूर्व सांसद हैं भाई साहब लगातार चुनाव लड़े। आप उनसे पूछिए, आप उनसे जाकर पूछिए कि कभी टिकट में परेशानी पड़ी है क्या, पूछिए कभी जाकर। वो लोकसभा में भी लड़े, विधानसभा में भी लड़े, कभी टिकट मिलने में परेशानी पड़ी उनको, उनसे जाकर पूछिए। सर्वेश सिंह के बाद भूपेंद्र चौधरी ने मंच पर मौजूद मेयर विनोद अग्रवाल का रुख किया। बोले कि विनोद जी बैठे हुए हैं और ये जो है ये लगातार चुनाव लड़ रहे हैं, मैं चाहता तो इनकी नाक में नथ डाल देता, लेकिन इनसे पूछो कि क्या इन्हें कभी कोई परेशानी हुई है क्या।
और मेरे जीवन काल में सर्वेश जी भाई साहब लगातार चुनाव लड़े। आप उनसे कभी पूछो कि कभी टिकट में परेशानी पड़ी, पूछो कभी जाके। लोकसभा भी लड़े, विधानसभा भी लड़े, कभी कोई परेशानी आई तो पूछो उनसे। ये विनोद जी बैठे हैं, लगातार चुनाव लड़ रहे हैं, अगर मैं चाहता तो नाक में डाल देता, लेकिन इनसे पूछो कभी समस्या आई तो कभी पूछो, बैठे हैं कभी पूछो इनसे।
दरअसल मुरादाबाद जिले की सियासत में पूर्व सांसद सर्वेश सिंह और मंत्री भूपेंद्र सिंह के दो अलग-अलग खेमे हैं। दोनों में लंबे समय से अदावत चली आ रही है। भूपेंद्र चौधरी संगठन में कई अहम पदों पर रहे तो वहीं सर्वेश मुरादाबाद की जो ठाकुर द्वारा सीट है वहां से पांच बार विधायक रहे हैं और साथ ही साथ एक बार मुरादाबाद के सांसद भी रह चुके हैं। उनके बेटे सुशांत सिंह बिजनौर की बढ़ापुर सीट से दूसरी बार विधायक बने हैं। सर्वेश कुमार ठाकुर द्वारा सीट से इस बार विधायकी लड़ना चाहते थे, लेकिन सूत्रों का कहना है कि भूपेंद्र की अदावत उन्हें महंगी पड़ रही है।
मेयर विनोद अग्रवाल भी सर्वेश सिंह के करीबियों में शुमार होते हैं। मंत्री ने रविवार रात मंच पर बैठे मेयर को जमकर खरी खोटी यहां पर सुना डाली। दूसरी बार मंत्री बने भूपेंद्र के तेवर एकदम से बदले हुए थे। हमेशा शांत रहने वाले भूपेंद्र चौधरी ने सार्वजनिक मंच से जिस तरीके से अपने विरोधियों पर हमला बोला है, उससे उन्होंने संकेत देते हुए देते देने की यहां पर कोशिश की है कि मंडल में अब भविष्य की राजनीति सिर्फ और सिर्फ उन्हीं के इर्द गिर्द घूमने वाली है। आपका क्या कहना है मंत्री जी के इस बदले तेवर को लेकर, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही आपको बता दें कि आप तक ये जो खबर है इसको पहुंचाने का श्रेय मेरे सहयोगी जो मुरादाबाद से हैं जगत गौतम, उनको जाता है। उत्तर प्रदेश से जुड़ी तमाम छोटी और बड़ी खबरों के लिए आप बने रहें UP Tak के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।